Hello gamers, my name is Vaibhav, welcome back to another new video of Minecraft. आज हम फिर से एक बार मिलिंद क्राफ्ट खेलने वाले हैं and in the last episode हम गए थे नेदर के अंदर। वहां पर जाकर हमको एक एंशिएंट डेब्रिस मिला था एंड एक बहुत बड़ा रुइन पोर्टल मिला था जहां से हमको चार गोल्ड ऑफ ब्लॉक मिलता है, गोल्ड के ब्लॉक मिले थे। आई मीन चार गोल्ड के ब्लॉक ना भाई बहुत ज्यादा होते हैं। तो हमारी जो लास्ट वाली नेदर की ट्रिप थी ना वो आई थिंक सक्सेसफुल थी मेरे हिसाब से। एंड गाइस उस ट्रिप के बाद ना मैंने गेम को थोड़ा सा ऑफलाइन खेला है एंड ऑफलाइन खेलने की वजह से अभी मैंने हमारे कासल के अंदर बहुत सारे चेंजेस करे, तो वो दिखाने के लिए मैं आपको बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ। लेकिन उससे पहले हमारा जो एक्सपी फार्म है वहां से मैं थोड़ी सी एक्सपी ले लेता हूँ क्योंकि यार यहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बी स्पॉन हो रखे हैं, जैसा कि आप देख सकते हो अनलिमिटेड ज़ॉम्बी स्पॉन हो रहे हैं बिकॉज मैं ना यहाँ पर एफ के गया था थोड़ी देर के लिए। And just I look at this the XP, भाई साहब कितने सारे एक्सपी एक साथ मिल गई। इतने ही थे क्या? ओ एक्सपी अभी भी मिल रही है। वो इतना सारा रॉटन फ्लैश भाई अभी भी रॉटन फ्लैश गिर रहा है। तो अभी चलते हैं कासल के अंदर एंड आपको मैं वो सारे चेंजेस दिखा देता हूँ कि मैंने एक्चुअली हमारे कासल के अंदर क्या करा है। आई I mean mean, इतनी ओपी चीज़ बनाई है ना मैंने, वो देखकर आपको यार आई I mean सही में मजा आ जाएगा। लेकिन उससे पहले ओरियो को थोड़ा सा खाना खिला देता हूँ यार, उसके लिए मुझे बहुत बुरा लग रहा है क्योंकि अभी चल फिर नहीं सकता। यहाँ पर हमारी चकली है, hello Chakli, how are you, how Oreo. And जो हमारा चीकू है, चीकू टू, वो भी यहीं पर फिक्स है, उसकी ये जो जगह है वो फिक्स हो चुकी है। तो गाइस अभी चलते हैं कासल के बाहर, लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर दो ट्रैप डोर्स दिखाई दे रहे होंगे। अब आप पूछोगे कि यहाँ पर ट्रैप डोर्स क्यों है, तो वो भी मैं आपको बाद में बता दूंगा, लेकिन सबसे पहले बाहर चलते हैं। बाहर जाकर ना मैं आपको एक बार कासल का दूर से व्यू दिखा देता हूँ कि एक्चुअली मैंने इसमें कितने सारे चेंजेस करे हैं। एंड वो चेंज करने के बाद, आई मीन देखने के बाद आपको इस वीडियो को लाइक करना पड़ेगा, ठीक है। सो मैं जैसे वो दिखाऊंगा ना, you have to like this video because you are true Minecraft fan. अगर आप हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करोगे यार, प्लीज लाइक कर दो क्योंकि ऐसी चीजें बनाने में बहुत टाइम लगता है। जस्ट लुक एट दिस, मैंने विलेजर्स का जो होम है उसको एक्सटेंड कर दिया है एंड वहां पर मैंने ग्लासेस लगा दी है। दैट्स वाई वो ना अभी ट्रांसपेरेंट हो चुका है। तो उसकी वजह से जो विलेजर्स है वो क्या क्या करते हैं क्या क्या नहीं करते वो सब कुछ मुझे पता चल सकता है। एंड जो हमारे कासल के पीछे का जो पहाड़ है ना उसको मैं धीरे धीरे तोड़ रहा हूँ। आई मीन उसको मुझे धीरे धीरे तोड़कर वो जो पहाड़ है उसको पूरा हटा देना है। लेकिन यार मैं इसको एक वीडियो में हटा नहीं सकता क्योंकि यार बहुत सारा काम होता है एंड वो मैं अकेले नहीं कर सकता। एंड यही सेम चीज़ मैंने दूसरी तरफ भी करी है, मैं उस तरफ की भी जो स्ट्रक्चर है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सो लुक एट दिस, इसके लिए मुझे ना थोड़ा सा और दूर जाना पड़ेगा, यहाँ से मे भी वो ठीक से दिख जाएगा। So look at this same. And यहाँ पर ना सारे के सारे विलेजर्स काम करते हैं। यहाँ पर मैंने उनके वर्किंग स्टेशंस लगा दिए हैं एंड वो जो दूसरा कंपार्टमेंट है वहाँ पर मैंने उनके बेड्स रखे हैं। सो ये जो चीज़ है वो देखने में यार काफ़ी ज़्यादा सही लग रही है। आपको ना एक बार मैं पास से जाकर दिखा देता हूँ। तो ये सारा का सारा जो कमाल है वो ग्लासेस का है, क्योंकि ग्लासेस की वजह से ये ऐसा लगता है कि वहाँ पर कोई दीवार है ही नहीं, ऐसा लगता है कि हम वहाँ पर ईजिली जा सकते हैं। भाई साहब मैंने ये क्या लगा दिया, मैंने यहाँ पर खामखा एक स्टोन लगा दिया, मुझे इसको तोड़ना पड़ेगा। एंड यहाँ पर ना मैंने ऊपर जो ग्लास की वॉल है ना उसको कवर करने के लिए मैंने डीप स्लेट स्टोन का इस्तेमाल किया, क्योंकि यार ये दिखने में काफी ज्यादा सही लग रहा है। दैट्स वाई इसको ना एक प्रॉपर लुक आ चुकी है ये डीप स्लेट ब्लॉक्स की वजह से एंड उनकी स्टेयर्स की वजह से। एंड यहाँ पर जो बड़ा वाला पहाड़ था ना उसको भी मैंने अभी यहाँ से हटा दिया है। आई मीन मैं धीरे धीरे इसको हटा रहा हूँ एंड मैं सोच रहा हूँ कि इसको ना मैं पूरी तरीके से इसे पीछे तक लेकर जाऊंगा एंड ये वाली पूरी जगह मैं क्लियर कर दूंगा, लेकिन वो हम कभी बाद में करेंगे क्योंकि यार एक वीडियो में इतनी सारी चीज़ें करना बहुत मुश्किल है। तो अभी मैं ना इसके अंदर जाकर आपको एक बार दिखा देता हूँ कि अंदर का भी माहौल कैसा है। तो अभी चलते हैं यहाँ से अंदर विलेजर्स के टाउन हॉल में, इसको विलेजर्स का टाउन हॉल भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर इन लोगों के सारे के सारे वर्क स्टेशन है। मैंने एक्स्ट्रा यहाँ पर तीन लैक्टनर्स बनाकर डाल दिए।
दो कार्टोग्राफी टेबल है, यहाँ पर मैंने बहुत सारे बैरल्स रखे ताकि बहुत सारे विलेजर्स फिशरमैन बन सके। एंड लास्ट टाइम मेरे हिसाब से यहाँ पर बस चार या पांच विलेजर्स थे एंड दो तीन बच्चे थे, तो अभी सारे के सारे जो विलेजर्स है वो बड़े हो चुके हैं। एंड एक सेकेंड, यहाँ पर अभी चार चार लाइब्रेरियंस है, तो ये मुझे कि, किसकी बुक दे रहा है? रेस्पिरेशन टू की। ओके, ये नया बंदा है, ये क्या दे रहा है? ये लक ऑफ द सी थ्री दे रहा है, लेकिन यार मेरे पास luck of the sea already है एंड ये दो लाइब्रेरीज तो हमारे पास ऑलरेडी थे, इसके साथ मैंने ट्रेडिंग कर रखी है, ये मुझे चैनल की बुक दे रहा है। तो यार मुझे कमेंट से जाकर जरूर बताना कि आपको हमारे विलेजेस का जो वर्क रूम है वो कैसा लगा। एंड वर्क रूम के जिस अपोजिट डायरेक्शन में यहाँ पर इन, इन लोगों के बेडरूम्स है। आई मीन मैंने एक ही रूम में बहुत सारे बेड्स लगा दिए हैं एंड वो भी एक टेक्सचर में, यहाँ पर सारे रेड, यहाँ पर सारे गुलाबी, यहाँ पर व्हाइट एंड यहाँ पर रेड। तो ये भी रूम ना काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। आई मीन वहाँ से विलेजर्स यहाँ पर आएंगे काम करने के बाद सोने के लिए। तो आई थिंक अभी ना अंधेरा होने ही वाला है, तो सारे के सारे विलेजर्स एक एक करके यहाँ पर सोने के लिए आ जाएंगे। एंड मेरे को ना वो भी चीज़ देखनी है कि ये कि ये लोग सोने के लिए कैसे आते हैं। तो अभी अंधेरा हो रहा है तो प्रोबेबली अभी इनको सो जाना चाहिए मेरे हिसाब से। कम ऑन भाई, सोने के लिए चले जाओ।
Five minutes later.
So guys as you can see अभी धीरे धीरे ना सारे विलेजर्स यहाँ से उधर सोने के लिए जा रहे हैं। आई I mean mean, ये बहुत प्यारी चीज़ लगी है मुझे, क्योंकि सारे के सारे विलेजर्स यहाँ पर आते हैं काम करने के लिए एंड then सोने के लिए यहाँ पर आते हैं इस अलग रूम में। तो अभी सारे के सारे जो विलेजर्स है वो सो चुके हैं। एंड गाइस आपको जो ऊपर दो ट्रैपडोर्स दिखाई दिए थे ना, तो उनको मैंने यहाँ पर कनेक्ट करा है इस चीज़ से। आई I mean mean, अगर मेरे को ऊपर से नीचे आना होगा ना तो मैं यहाँ से इजीली आ सकता हूँ, जस्ट लाइक दिस. एंड ये रास्ता काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रहा है, इससे हम नीचे आ सकते हैं एंड इन लोगों के साथ ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो अभी अंधेरा काफ़ी ज़्यादा हो रहा है तो मैं भी यहीं पर सो लेता हूँ। एंड सुबह होने के बाद हम आज के वीडियो के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज मैं सोच रहा हूँ कि मुझे अपना जो diamond armor है ना उसको पूरी तरीके से कंप्लीट करना है। मेरे पास बस एक डायमंड की चेस्ट प्लेट है, तो अभी ना मुझे डायमंड के लेगिंग्स, शूज एंड एक हेलमेट बनाना है। तो उसके लिए मुझे बहुत सारे डायमंड्स को माइन करना पड़ेगा। एंड मेरे पास ना एक बहुत अच्छी ट्रिक है, अगर मेरी किसी पिकैक्स में लूटिंग थ्री या टू भी होगी ना तो मुझे एक डायमंड का दो या तीन भी मिल सकता है। सो मुझे ना आज बहुत सारी एन्चांटिंग करनी है। आई I mean mean, मेरे पास अभी इतने डायमंड्स है नहीं कि मैं एक नई डायमंड की पिकैक्स में एन्चांटिंग लगा सकता हूँ। सो दैट्स मैं क्या करने वाला हूँ पता है, मैं ना आयरन की बहुत सारी पिकैक्सेस बनाऊंगा, उनको मैं एन्चांट करूंगा एंड उनमें से किसी एक में तो एटलीस्ट लूटिंग थ्री या टू आ ही जाएगी। तो यहाँ से ना मैं आयरन के इंगट्स ले लेता हूँ एंड मुझे थोड़ी सी स्टिक्स चाहिए, तो स्टिक्स भी मेरे पास काफ़ी सारी पड़ी है, तो यहाँ से स्टिक्स लेते हैं। ओके, तो टोटल चार पिकैक्सेस बनाते हैं, तो मैंने यहाँ से चार पिकैक्सेस बना ली। तो ये रही चौथी पिकैक्स एंड यहाँ से थोड़ा सा लैपिस लजुली ले लेते हैं ताकि मैं उनको एन्चांट कर सकूँ। एंड वैसे मेरे पास अभी बहुत सारे लेवल्स है भाई, फोर्टी एट लेवल्स बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इस लैपिस लजुली को यहाँ पर रख देते हैं। देन पहली पिकैक्स यहाँ पर, प्लीज़ इसमें एन्चांटिंग आनी चाहिए। इफिशियंसी थ्री के साथ लूटिंग थ्री, अरे यार इफिशियंसी थ्री है बस यार, प्लीज़ एक में तो आ जाए एटलीस्ट, एटलीस्ट मुझे एक में तो चाहिए। इफिशियंसी फोर के साथ फॉर्चून थ्री, भाई साहब काम हो गया यार, ये तो सही में ना बहुत अच्छा काम हो गया। आई मीन मेरे पास अभी फॉर्चून थ्री की पिकैक्स आ चुकी है। सो मुझे जैसे कोई डायमंड का ब्लॉक दिख जाएगा ना, आई मीन एक जगह पर तीन या चार डायमंड्स, तो मैं उन डायमंड्स को इस आयरन की पिकैक्स से तोड़ूंगा, तो उससे मेरा जो काम है वो ज़्यादा आसान हो जाएगा। आई मीन अगर मैंने एक भी डायमंड को तोड़ा तो मुझे उसका दो या तीन मिल सकता है। एंड इस तरीके से ना मैं मेरा जो डायमंड का आर्मर है उसको मैं जल्दी कंप्लीट कर सकता हूँ। एक सेकेंड, मेरे पास दो ब्रूइंग स्टैंड थे जहां तक मुझे पता है। अरे यार मैंने ग्लास क्यों लगा दिया। जहां तक मुझे पता है मेरे पास दो ब्रूइंग स्टैंड थे।
लेकिन यहाँ पर तो एक भी मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। व्हाट द हैक, कहाँ पर गया ब्रूइंग स्टैंड? आई थिंक ना मुझे ये वाला ब्रूइंग स्टैंड उठाकर इसको तोड़कर उसको नीचे लगाना पड़ेगा। तो यहाँ से ये ब्रूइंग स्टैंड तोड़ते हैं। Oh my god, oh my god, oh my god, नहीं नहीं, ये ये बहुत गलत बात है, ये बहुत गलत बात है यार। ये कीड़े हमेशा आ जाते हैं। I am so sorry sir. दूसरा कीड़ा कहाँ पर गया? ये मेरा पूरा कासल खा जाएंगे भाई, ये बहुत डेंजरस होते हैं। ओके टूट गया, आई मीन ऑटोमेटिकली गायब हो गया। तो अभी यहाँ से नीचे चलते हैं विलेजर्स के पास एंड यहाँ पर मुझे एक बंदे को क्लेरिक बनाना है। तो ये रहा ब्रूइंग स्टैंड एंड मुझे किसी का ना वर्क स्टेशन तोड़ना पड़ेगा। यहाँ पर वैसे लाइब्रेरियन काफ़ी ज़्यादा है एंड दो विलेजर्स भी है। तो मैं काम करता हूँ, मैं ना किसी का वर्क स्टेशन तोड़ के ना उस बंदे को आई मीन उसका जॉब चेंज करवा देता हूँ। तो यहाँ से एक कंपोस्टर हटा हटा कर यहाँ पर मैं क्लेरिक वाला ये रख देता हूँ। भाई क्लेरिक बन जा। अरे ये फिर से एक बार विलेजर ही बन गया। तो मुझे दो कंपोस्टर तोड़ने पड़ेंगे। तो यहाँ से मैं ये वाला भी कंपोस्टर तोड़ लेता हूँ। प्लीज़ क्लेरिक बन जाइए, क्लेरिक। अरे क्लेरिक कोई भी नहीं बन रहा है। एक सेकेंड, आई गेस मुझे ये बैरल भी तोड़ना पड़ेगा। तो मुझे ये बैरल भी यहाँ से हम हटा देते हैं। तो मैंने ये बैरल को भी तोड़ लिया। क्लेरिक बन जाओ। ओ FINALLY भाई एक बंदा क्लेरिक बन गया, बहुत सही। तो मैं ये कंपोस्टर को यहाँ पर फिर से एक बार रखवा देता हूँ। आई मीन यहाँ पर मुझे बैरल रखना है एंड कंपोस्टर सामने रखना है एकदम तमीज से। ये यहाँ पर, ठीक है। तो अभी क्लेरिक के साथ मैं ट्रेडिंग कर सकता हूँ। आ जाओ क्लेरिक। तो ये देखो रॉटन फ्लैश के बदले मेरे को एमरल्ड देता है, तो ये बहुत फायदा होता है। एंड मेरे पास वैसे काफ़ी सारा रॉटन फ्लैश है, तो इस जल्दी से ना इसके साथ मैं ट्रेडिंग कर लेता हूँ एंड इसको अपग्रेड भी कर लेते हैं। ओके मैंने ट्रेडिंग कर ली, मे बी अपग्रेड होने वाला है। अपग्रेड सर, अपग्रेड हो जाओ। FINALLY भाई, ओ देखो इसने मेरे को आठ एमरल्ड्स दिए भाई, बहुत सही। क्या ये अपग्रेड होगा? देखो इसने ये अपग्रेड भी हो गया एंड अभी मुझे गोल्ड के बदले भी एमरल्ड देगा। वो ये तो काफ़ी सही बात है। एंड मेरे पास ना जो एक्स्ट्रा ये कंपोस्टर एंड जो बेड्स पड़े ना उनको मैं यहाँ पर रखवा देता हूँ, क्योंकि बाद में हमको इनकी आई मीन यूज आ सकता है इनका। तो अभी देखते हैं कि मेरे पास टोटल कितने एमरल्ड्स है। मेरे पास अभी आठ एमरल्ड फिर से एक बार आ चुके हैं, तो अभी हो जाएंगे सिक्सटी फोर एंड थ्री। भाई ये बहुत ज़्यादा एमरल्ड्स होते हैं। तो यहाँ से ना मैं थोड़े से सीड्स ले लेता हूँ हमारे चीकू को रिस्पेक्ट देने के लिए। I love you Chiku forever. ये ले भाई सीड्स खा ले, तुझे सीड्स बहुत पसंद है। तो मैंने चीकू को भी रिस्पेक्ट दे दी है। एंड अभी हमको जाना है डायमंड्स ढूंढने के लिए। वैसे मेरे पास जो पिकैक्स है उसमें फॉर्चून थ्री ऑलरेडी लगा हुआ है, तो जैसे मुझे डायमंड का कोई ब्लॉक दिख जाएगा मैं उसको इससे तोड़ूंगा एंड मुझे उससे ज़्यादा डायमंड्स मिलेंगे। एंड गाइस एडवेंचर पर जाने से पहले ना मैं और एक काम करना चाहता हूँ। यहाँ पर मैंने जितना भी पोटैटो उगाया है ना मुझे उसको तोड़ना है एंड उन विलेजर्स को खिलाना है ताकि वो उनकी ब्रीडिंग करा सके, कि जो पॉपुलेशन है वो उनको बढ़ा सके। सो दैट्स वाई ना यहाँ से मैं ये पोटैटोज तोड़ के फिर से एक बार यहाँ पर उनको प्लांट कर देता हूँ। आई मीन हमारे कासल में जितने ज़्यादा विलेजेस होंगे ना उतना ही अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर मैंने पोटैटोज तोड़कर वहाँ पर उनको प्लांट भी कर दिया। एंड यहाँ पर थोड़ा सा वीट है, मुझे ये भी वीट तोड़कर काउस को खिलाना पड़ेगा, मोमोज को खिलाना पड़ेगा, क्योंकि यार मेरे पास खाना नहीं है, मुझे खाना तो उन्हीं से ही मिलता है ना। सो यहाँ से मैंने वीट तोड़ लिया एंड इससे मेरे को जो सीड्स मिलेंगे वीट सीड्स, उनको मैं यहाँ पर लगवा देता हूँ ताकि बाद में हमको वीट बहुत सारा मिल सके। एंड ये भी तोड़ना पड़ेगा, इससे भी मेरे को एक वीट मिलेगा। मेरे पास यार वीट की बहुत कमी है, मुझे ना थोड़ा सा एक्स्ट्रा वीट प्लांट करके रखना चाहिए। एंड शुगर केन यहाँ से nine sugar cane, that's nice. मुझे इस फार्म को भी बड़ा बनवाना है यार, लेकिन टाइम ही नहीं मिल रहा। हमें उसको भी धीरे धीरे बड़ा बना देंगे, डोंट वरी। तो अभी जल्दी से ना मैं ये वीट इन मोमोज को खिला देता हूँ। ट्वेंटी वीट है मेरे पास। I need some food, I need some food. अभी इनकी ब्रीडिंग करवाते हैं। कम ऑन, एक सेकेंड, मेरे पास बस तीन ही मोमोज है एंड इस बच्चे ने तो सारा का सारा वीट खा लिया यार। मुझे ना इनकी ब्रीडिंग करवानी ही पड़ेगी। तो अभी मैं एक काम करता हूँ, मैं ना इन पोपोस को मारता हूँ। आई मीन यार इनकी भी संख्या बहुत कम है। आई एम सो सॉरी यार, मुझे थोड़ा सा वीट चाहिए, आई मीन स्टिक चाहिए मुझे। लूटिंग थ्री की वजह से मेरे को फोर्टीन मिल गया भाई इतनी जल्दी। एंड तीन पिक्स को ना मैं रहने देता हूँ। एंड मेरे पास जो पोटैटोज है मैं उनको भी खिला देता हूँ थोड़े से। आ जाओ भाई, ले लो, ये लो पोटैटोज ले लो एंड ब्रीडिंग करो, बच्चे पैदा करो। ओके एंड then मुझे इसके बाद थोड़े से शिप्स को भी मारना पड़ेगा बिकॉज यार मेरे पास अभी खाना है ही नहीं। तो लूटिंग थ्री की स्वॉर्ड की वजह से ना मैं तीन या चार शिप्स को अगर मैंने मारा तो मुझे ज़्यादा मीट मिल सकता है। सो इनको मैं जल्दी से मार देता हूँ यार। Come on, give me some wheat. And इनको मारने से हमको वूल भी मिलता है। कम ऑन, मर जाओ जल्दी से। वैसे मेरे पास शिप्स काफ़ी सारी है तो दिक्कत की कोई बात है नहीं। आ, कितना वीट आ गया? ओ भाई थर्टी टू, भाई दैट्स इनफ. इतने में तो हमारा आई मीन पूरा जन्म निकल जाएगा, इतना सारा खाना मेरे पास आ चुका है। तो अभी ना यहाँ से बाहर चलते हैं एंड जो मेरे पास पोटैटोज है मैं उनको विलेजर्स को खिला देता हूँ ताकि वो उनकी ब्रीडिंग कर कर उनकी जनसंख्या बढ़ा बढ़ा सके। ये लो भाई विलेजर्स, मैं बहुत सारा तुम्हारे लिए पोटैटोज लेकर आ चुका हूँ। मेरे पास लिटरली 62 एंड 29 पोटैटोज है। प्लांट करने के बाद मेरे पास उतना बचा था, तो ये 21 मैंने इधर क्यों रख दिया। Okay come on, eat the potato. मेरे पास बहुत सारे पोटैटोज है, ये जल्दी से खा लेंगे एंड बहुत सारे बच्चे पैदा करेंगे। Come on come on come on, हर एक बंदा खा रहा है। एक सेकंड, ये दो बंदे खा नहीं रहे भाई, तुम्हारा क्या हो रहा है? ये लो भाई पोटैटोज खा लो बहुत सारे। Come on. So guys finally मैंने इन लोगों को ना सारा का सारा पोटैटोज खिला दिए। तो अभी आई थिंक ये बहुत सारी ब्रीडिंग करेंगे एंड बच्चे भी पैदा करेंगे। एंड यहाँ पर वैसे बहुत सारे बेड्स है, तो बेड्स की कोई कमी है नहीं। तो अभी यहाँ से चलते ऊपर, देखो ये they are making babies I think. देखो ये हर्ट उनके ऊपर निकल कर आ रहा है। सो अभी ना बहुत सारे बच्चे भी हमारे कासल के अंदर आने वाले हैं, आई मीन हमारे minecraft के वर्ल्ड में आने वाले हैं। इससे पहले मुझे क्राफ्टिंग टेबल बनाकर अपने साथ लेकर जाना पड़ेगा क्योंकि मेरे पास अभी कोल है नहीं। एंड जब मेरे को कोल मिल जाएगा ना तो मैं टॉर्चेस बना सकता हूँ। एंड मेरे पास यहाँ पर वैसे काफ़ी सारी स्टिक्स भी है जिनकी मदद से मैं टॉर्चेस बना सकता हूँ। तो ईजिली टॉर्चेस बन जाएगी भाई बहुत सारे, क्योंकि यार जब हम किसी केव के अंदर जाते हैं वहाँ पर टॉर्चेस लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड इन प्लैंक्स को मैं यहाँ पर रखवा देता हूँ। भाई ये आयरन इंगट मेरे साथ अभी क्यों आ रहा है? एंड जो फॉर्चून थ्री की पिकैक्स है ना उसको मुझे अपने दूसरी पिकैक्स के साइड में रखना है। एंड मुझे ये ध्यान में रखना है कि जब मुझे डायमंड मिलेंगे तो मैं उसको फॉर्चून थ्री की पिकैक्स से ही तोड़ूं, ना कि मेरी डायमंड पिकैक्स से। एंड गाइस ये रहा हमारा डायमंड का चेस्ट, जिसके अंदर आप देख सकते हो यहाँ पर बस दो ही डायमंड्स है। तो अभी मुझे एटलीस्ट ट्वेंटी डायमंड्स की जरूरत है पूरा का पूरा diamond armor बनाने के लिए। तो भी चलते हैं गुफा के अंदर, इसी वाले गुफा के अंदर हम जाएंगे जो हमको लास्ट टाइम मिली थी। एंड वहाँ पर जाकर थोड़े से डायमंड्स लेकर आते हैं, देखते हैं कि हमको डायमंड ढूंढने में कितना टाइम लगता है। वैसे ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं क्योंकि यार जब हम लेवल थर्टीन या ट्वेल्व पर खुदाई करते हैं ना तो वहाँ पर हमको ज़्यादा डायमंड्स इजीली मिल जाते हैं। तो अभी चलते हैं लेवल थर्टीन पर एंड वहाँ पर जाकर थोड़ी सी माइनिंग कर कर डायमंड्स लेकर आते हैं।
आई थिंक मैंने ये साइड ना देख ली है, तो मेरे हिसाब से अभी मुझे अपोजिट डायरेक्शन में जाना चाहिए। आई I mean mean, अगर मैं इस तरफ गया तो मैं भी इस तरफ भी मुझे मिल सकता है। एक सेकंड, फॉर्चून थ्री की पिकैक्स से नहीं तोड़ना है मुझे, मेरी डायमंड पिकैक्स से ही तोड़ना है। एंड ये जो मेरी शील्ड है उसको हटाकर मैं यहाँ पर थोड़े से टॉर्चेस आई मीन टॉर्च रख देता हूँ ताकि उजाला हो सके। तो फॉर्चून थ्री वाली पिकैक्स ये है, उसको मैं साइड में अभी के लिए रखवा देता हूँ। जब मुझे डायमंड मिलेंगे तब मैं उसको इससे तोड़ूंगा, ठीक है। तो अभी जल्दी से डायमंड ढूंढते हैं भाई। ओ यहाँ पर डीप स्लेट है, इसका मतलब डायमंड हो सकता है। आई मीन जहाँ पर डीप स्लेट स्पॉन होता है ना उसी के आसपास हमको डायमंड्स मिलते हैं। तो अभी डायमंड ढूंढने की कोशिश करते हैं, मे बी हमको डायमंड ईजिली मिल जाएंगे। भाई बहुत ज़्यादा अंधेरा हो रहा है, मुझे ना बीच बीच में टॉर्चेस भी लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। आई I mean mean, अगर यहाँ पर कोई क्रीपर वगैरह स्पॉन हो गया ना तो बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती है। सो दैट्स वाई मुझे बीच बीच में टॉर्चेस भी लगाते हुए जाना है। ओह रेड स्टोन, <gasps> भाई सब डायमंड्स, एक मिनट यही डायमंड है ना, क्योंकि मुझे भाई ऊपर से लावा की आवाज़ आ रही है भाई साहब। आई I mean mean, ये डायमंड का टेक्सचर चेंज हो गया रिसोर्स पैक की वजह से। ओ माय गॉड। तो अभी मुझे इसको ना फॉर्चून थ्री की पिकैक्स से तोड़ना है। सबसे पहले ना मैं आसपास एक बार देख लेता हूँ कितने डायमंड है, क्योंकि मुझे लावा की आवाज़ आ रही है आसपास से भाई। अगर यहाँ पर लावा आ गए ना बहुत दिक्कत हो सकती है। कितने डायमंड से भाई, ज़्यादा होने चाहिए प्लीज़। ओ नो, अरे मैंने इसको गधा हूँ मैं, मैंने अरे इस इस पिकैक्स से तोड़ा यार। एक सेकेंड, मैं ना फॉर्चून की पिकैक्स से तोड़ता हूँ। एक सेकेंड, फॉर्चून किसमें लगा है, तो इसमें फॉर्चून थ्री लगा है, तो मुझे इसी से तोड़ना है, ठीक है। यार मैंने एक डायमंड खामा का वेस्ट कर दिया। ओ भाई यहाँ पर काफ़ी सारे डायमंड है, नाइस। ओ भाई साहब यार मैंने एक डायमंड ना आई मीन खामा का वेस्ट कर दिया। तो एज यू कैन सी मेरे पास अभी एक डायमंड है एंड जैसे मैं इसको तोड़ूंगा ना वो ज़्यादा मिलेंगे। आई होप प्लीज़ ज़्यादा मिल जाए। इलेवन मिल गए भाई, इलेवन। आई थिंक यहाँ पर बस एक सेकेंड, इलेवन एंड ये थोड़े से पंद्रह। भाई साहब मैंने बस आई गेस चार या छः या आठ डायमंड्स तोड़े और उससे मेरे को पंद्रह मिले। तो ये कमाल होता है फॉर्चून थ्री का। भाई साहब देखा कितना इजी है फॉर्चून थ्री की मदद से डायमंड ढूंढना। एंड यहाँ पर वैसे कोल भी काफ़ी सारा है, तो ये कोल भी मैं यहाँ से उठा लेता हूँ। अगर मैंने इसको फॉर्चून थ्री से तोड़ा तो मुझे आई गेस कोल भी ज़्यादा मिलता है। कितना कोल मिला, ट्वेंटी सेवन। भाई मैंने बस तीन या चार ही तोड़ा एंड इतने सारा कोल मिल गया, बहुत सही। तो यहाँ से मैं सारा का सारा ये कोल तोड़ लेता हूँ। भाई कितना कोल आ गया भाई, फोर्टी सिक्स आ गया इतनी जल्दी। देखा फॉर्चून थ्री का कमाल। एंड मैंने रेडस्टोन को तोड़ा तो कितना आएगा रेडस्टोन, 26। ओ माय गॉड यार ये फॉर्चून थ्री का कमाल यार। आई मीन बहुत सही है फॉर्चून थ्री। एंड मेरे पास ना अभी थोड़ा सा कोल आ चुका है, सो दैट्स फाइन. मैं थोड़ी सी टॉर्चेस बना लेता हूँ। यार मैं बेड अपने साथ लेकर क्यों आया, I don't have any idea. तो मुझे कोल यहाँ पर रखना है एंड टॉर्चेस को यहाँ पर रखना है, सो ये बन जाएंगी। आई मीन स्टिक्स को यहाँ पर रखना है, तो ये बन गई torches. 53 torches, that's enough. And guys ये रिसोर्स पैक की वजह से रेडस्टोन कितना ओपी लग रहा है। आई I mean mean, जो रियल रेडस्टोन है वो तो ऐसे पिक्सल की तरह दिखता था, लेकिन ये एकदम रियल लाइफ की रेडस्टोन की तरह लग रहा है भाई, बहुत सही है ये तो। तो यहाँ पर काफ़ी सारा कोल है, तो मैं कोल को तोड़ूंगा फॉर्चून थ्री की पिकैक्स से। तो कितना कोल आएगा भाई, भाई 64 एंड 8 आ गया इतनी जल्दी भाई साहब। The fortune three is the best enchanting in Minecraft मेरे हिसाब से। क्या पता अभी हमको और डायमंड्स मिल जाए। ओ एमरल्ड भाई, एमरल्ड, एमरल्ड को भी मुझे इससे तोड़ना है फॉर्चून थ्री से।
दो एमरल्स नहीं यार, एक ही मिला। I guess ये एमरल्ड के ऊपर काम नहीं करता। ओके ओके ओ और डायमंड भाई, और डायमंड्स मिले यार। मैंने एक डायमंड को खामखा तोड़ दिया मेरी पिकैक्स से, इस वाली पिकैक्स से। तो इसको भी फॉर्चून से तोड़ते हैं। ओ यस, ओ ज़्यादा एमरल्ड्स नहीं थे यार। डायमंड्स कितने हो गए? 22 भाई साहब, 22 हो गए। एंड इतने में मेरा डायमंड का आर्मर पूरा कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि मेरे पास चेस्ट प्लेट तो ऑलरेडी है। भाई साहब क्या ओपी चीज़ मिली है ये फॉर्चून। अभी मुझे थोड़ा सा और आगे जाना चाहिए I think, क्योंकि अभी मुझे फोर्टी आई मीन 22 मिले, इसका मतलब मुझे यहाँ पर और ज़्यादा भी मिल सकते हैं। Let's try to find new diamonds. Oh lapis lazuli भाई मुझे ये भी चाहिए, क्योंकि ये भी खत्म हो, हो रहा था। एंड इसको भी फॉर्चून 2 से तोड़ते। भाई ये इसका टेक्सचर कितना प्यारा लग रहा है सीरियसली, रेड स्टोन का, लैपिस का एंड डायमंड का ऑल्सो। तो कितना मिला भाई? 29। व्हाट? मेरे पास I guess एक भी लैपिस लजुली नहीं था जहां तक मुझे पता है। भाई साहब ये फॉर्चून 3 कुछ ज़्यादा ही पावरफुल चीज़ है। तो यहाँ पर और आगे चलते हैं, टॉर्चेस लगाओ, खोदते जाओ। ओ और थोड़ा सा रेड स्टोन, इसको तोड़ेंगे हम फॉर्चून 3 से। भाई फॉर्चून 3 ना मुझे बस तोड़ने के लिए यूज़ करना है, क्योंकि अभी इसकी पावर काफ़ी ज़्यादा जा चुकी है, I mean iron fortune pickaxe की। तो इसको इसी से तोड़ते हैं। मुझे इसको ना बस डायमंड तोड़ने के लिए यूज़ करना है, क्योंकि अगर डायमंड मिले एंड तब ये पिकैक्स नहीं बची तो दिक्कत हो सकती है। सो मैं इसको ना ध्यान से यूज़ करूँगा। अभी के लिए मैं इसी पिकैक्स से तोड़ूंगा, डायमंड पिकैक्स से। जब मेरे पास ज़्यादा डायमंड आ जाएंगे then मैं उसको एन्चांट करके उसमें भी फॉर्चून डलवा दूंगा, डोंट वरी। ओ लावा, <gasps> भाई साहब बहुत सारा लावा है। तो मुझे लावा की आवाज़ आ ही रही थी। यहीं पर काफ़ी सारा लावा है भाई, बहुत ध्यान से। लावा के आसपास भी डायमंड्स होते हैं, मैं एक बार चेक करके देखता हूँ, क्या पता मिल ही जाए। वाह भाई काफ़ी सारा लावा यहाँ पर, पूरा का पूरा पूल है लावा का। वो रेड स्टोन, वहाँ पर थोड़ा सा रेड स्टोन है, बस डायमंड्स दिख जाए। अगर यहाँ पर डायमंड दिख गए ना मज़े ही आ जाएगा। मुझे स्केलेटन की आवाज़ आ रही है, इसका मतलब यहाँ पर कोई गुफा है। ओ नो, ज़ॉम्बीज की भी आवाज़ आ रही है भाई। ओ आउच, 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 आउच। भाई बहुत सारे स्केलेटन एक जगह पर। ओ नो, ओ नो, मेरे पास भी है मेरे। वो क्रीपर भी था, देखा भाई साहब, बचते आई मीन कितना डरावना माहौल था वहां पे, इतने सारे मॉब्स एक साथ थे। I guess वो ना वहां पर मेरा ही इंतजार कर रहे थे, ऐसा मुझे लग रहा है। ओ भाई मुझे डर लग रहा है भाई सीरियसली। यहाँ पर एक क्रीपर फूटा, एक बार इसको भी एक्सप्लोर करके देखते हैं। ओ भाई ये भी बहुत बड़ी केव है। ओके लावा है, बहुत सारा लावा है भाई, बहुत सारा लावा है। मुझे अपना, मैं कहाँ से आया था? ओके मैं यहाँ से आया था, तो ना मैं यहाँ पर थोड़ी सी टॉर्चेस लगा देता हूँ, 4 टॉर्चेस, ताकि मुझे याद रह सके। हेलो कोई है?
यार ये तो खोखली गुफा है ज़्यादा नहीं भाई, ये बहुत बड़ी है, खोखली नहीं है। देखो यहाँ पर काफ़ी सारी ग्रेवल है, डायमंड्स मिल जाओ भाई, डायमंड्स। मुझे लगा यहाँ पर कुछ हो सकता है, मतलब माइनशाफ्ट वगैरह, लेकिन ऐसा यहाँ पर कुछ भी नहीं है। तो मुझे फिर से एक बार उसी टनल में जाना पड़ेगा जहाँ से मैं आया था, क्योंकि यार इधर उधर घूमना खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ग्रेवल वगैरह काफ़ी सारी है। एंड अगर मेरा पैर वगैरह फिसल गया ना तो मैं मर सकता हूँ, एंड मैं वो बिल्कुल भी नहीं चाहता। तो अभी यहाँ से जल्दी से चलते हैं भाई। मैं कहाँ से आया था? आई थिंक मैं यहाँ से आया था, राइट। यहाँ पर ना एक बार मैं आसपास देख ही लेता हूँ, क्या पता यहाँ पर डायमंड हो, क्योंकि जहाँ पर लावा होता है वहाँ पर डायमंड ऑब्वियसली होता है। ओके तो मैंने इसको पूरी तरीके से देख लिया, यहाँ पर डायमंड्स नहीं है यार, बैड लक। तो अभी ना मैं थोड़ा सा इस तरफ, आई मीन इस तरफ से उधर जाते हैं, क्या पता डायमंड्स मिल ही जाए। भाई डायमंड्स कहाँ पर है? वैसे भी मेरे पास ना काफ़ी सारे डायमंड्स आ चुके हैं, बट मुझे थोड़े से और चाहिए। ग्रेवल है भाई बहुत सामने, बहुत सारी ग्रेवल है। ग्रेवल की वजह से ना मैं इस तरफ से जाऊंगा अभी, ऐसे रास्ता। भाई साहब मैं मेरे कासल से ना कुछ ज़्यादा ही दूर आ गया हूँ, यानी यहाँ पर मेरे को ओ no oh no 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 no, वो, वो ये, ये आ गया कीड़ा। ये कीड़ा यार हर जगह पर क्यों आता है मेरा पीछा करते करते। ओके तो मैं बोल रहा था कि मैं मेरे घर से बहुत ज़्यादा दूर हूँ, आई मीन ऐसे नीचे, मैं बहुत नीचे नीचे जाकर ऐसे मेरे कासल के बहुत ज़्यादा नीचे हूँ मैं। तो यहाँ पर मुझे ये दिखाई दे रहा है कॉपर। कॉपर का क्या करूँ मैं, मुझे कॉपर नहीं चाहिए, बट फिर भी उठा लेते हैं इसको, फॉर्चून से तोड़ते हैं। अगर मैंने फॉर्चून से तोड़ा तो कितना मिलेगा मेरे को, एक बार देख लेते हैं मुझे कितना मिला। आ, क्या फेंकूँ मैं यार, हर एक काम की चीज़ है। कोबल स्टोन फेंक देते हैं। ओ 36 भाई मैंने बस 8 को तोड़ा है मुझे 36 मिला। अगर ऐसा डायमंड के साथ हो गया ना मज़ा ही आ जाएगा भाई सीरियसली। तो यहाँ से इस तरफ चलते हैं थोड़ा सा। अभी मुझे ना थोड़ा सा और ढूंढना है, क्योंकि मेरे पास, come on give me some more diamonds यार। लिटरली मैं मेरे कासल से बहुत ज़्यादा दूर हूँ। एक सेकेंड, अरे यार मैं फॉर्चून की पिकैक्स से क्यों तोड़ रहा हूँ, उसकी तो हेल्थ वैसे भी बहुत ज़्यादा कम हो रही है। अभी मैं ना फॉर्चून की पिकैक्स का यूज़ ही नहीं करूँगा जब तक मुझे डायमंड्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि यार वो बहुत ज़्यादा रेयर है। ओ यहाँ पर भी मुझे पानी की आवाज़ आ रही है, इसका मतलब यहाँ पर केव है, राइट। ओ यहाँ पर केव है, देखो। Hello, what is happening? Oh my god, वो बहुत सारा पानी है। आई थिंक ये दूसरी केव यहाँ पर कनेक्ट हो गई है किसी और की। सबसे पहले इस लावा को बंद कर देते हैं, क्योंकि ये लावा में मैं गिर सकता हूँ एंड इट्स डेंजरस।
एक काम करता हूँ, मैं ये पानी को सबसे पहले बंद कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पर कोई स्केलेटन वगैरह आ गया ना यहाँ से, इस केव से, तो दिक्कत हो सकती है। सो दैट्स वाई इसको मैंने बंद कर दिया। यहाँ पर थोड़ी सी टॉर्चेस लगाओ। एक सेकेंड, मेरी टॉर्चेस भी खत्म हो गई भाई भाई भाई, एक सेकेंड एक सेकेंड, मेरी टॉर्चेस खत्म हो गई है। मुझे ना सबसे पहले टॉर्चेस को बनाना पड़ेगा, नहीं तो यहाँ पर दिक्कत हो सकती है। तो कोल को ऊपर रखते हैं एंड टॉर्चेस को यहाँ पर रखते हैं, तो इससे बन जाएंगी टॉर्चेस। 64 टॉर्चेस बन गई, that's nice. So let's some okay so let's put some torches here. ओ भाई वो यहाँ पर काफ़ी सारा लावा है। आई uh, थिंक मुझे ना दूसरी डायरेक्शन में डिग uh, करना चाहिए क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारा लावा है एंड मैं मरना बिल्कुल नहीं चाहता। तो अभी थोड़ा सा इस डायरेक्शन में डिग करने की कोशिश करते हैं। वो रेड स्टोन, uh, इसको मैं इसी से तोड़ूंगा, आई मीन नॉर्मल पिकैक्स है, क्योंकि यार मेरी जो फॉर्चून वाली पिकैक्स है उसकी हेल्थ बहुत कम है, मैं उसको खोना नहीं चाहता। ये क्या चीज़ है? ओ गोल्ड, एक सेकेंड, मैंने गोल्ड को यार मैं इससे भी तोड़ सकता हूँ, लेकिन मेरा फॉर्चून आई मीन फॉर्चून की जो पिकैक्स है उसकी हालत बहुत ख़राब है। यहाँ से थोड़ा सा मैं गोल्ड उठा लेता हूँ अगर मिल रहा है तो। ओके, 5 गोल्ड मिल गया, बहुत सही। 6 गोल्ड मिल गया। भाई कितनी और दूर जाना है मुझे यार, प्लीज़ डायमंड्स मिल जाओ यार, यार एक तो मिल जाए यार, कितना देर हो गया मेरे को अभी एक भी डायमंड का स्टैक दिखा नहीं है। Please give me at least one one stack of diamond, I mean stack नहीं, बस एक दो तीन भी मिल जाए। <gasps> FINALLY भाई बहुत बहुत देर के बाद लिटरली देखो मैं कितनी दूर आ गया, उसका वो एंड पॉइंट भी दिखाई नहीं दे रहा है। तो अभी मुझे इसको इससे तोड़ना है फॉर्चून 3 की मदद से। Give me diamonds. Okay double table कितने थे भाई? इतने ही थे? नहीं ज़्यादा है। <gasps> ओ यस, कितने हो गए भाई साहब? 38। मुझे बस 30 की चाहत थी, मुझे 38 मिल गए एंड दैट्स इनफ। मैं बहुत ही ज़्यादा दूर आया था डायमंड ढूंढने के लिए। अभी मैं आपको ना पूरा का पूरा रास्ता दिखाने वाला हूँ कि मैं कितनी दूर आया था डायमंड्स को ढूंढने के लिए। Just look at the way, इतनी देर लगी, FINALLY मेरे पास 38 डायमंड आ चुके हैं। इतने में मेरा पूरा का पूरा आर्मर बन के ना दो तीन टूल्स भी बन जाएंगे, एक पिकैक्स और एक्स भी डेफिनेटली इसमें बन जाएगी। तो सबसे पहले ना मैं मेरा आर्मर बनाना चाहता हूँ, उसको हम एन्चांट करेंगे, देन हम उसको नेदराइट का आर्मर बनाएंगे, आई मीन सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मर इन minecraft. भाई साहब मैं बहुत ज़्यादा दूर आ गया था, तो मुझे यहाँ से टर्न लेना है। यहाँ पर थोड़ा सा लावा है, इसको मैं ना मैं बंद कर देता हूँ क्योंकि एक दिन में ही इसके अंदर खुद जाकर गिर सकता हूँ। तो यहाँ पर भी मैं एक टॉर्च लगा देता हूँ जस्ट लाइक दिस. एंड यहाँ से मुझे और एक टर्न लेना है। यहाँ पर मुझे केव मिली थी जहाँ से पानी बाहर आ रहा था, तो यहाँ से मुझे एक टर्न लेके, भाई कहाँ पर जाना है, मैं घूम तो नहीं, घूम नहीं जाऊँगा मैं, डोंट वरी. एंड अभी यहाँ से मुझे बहुत दूर का रास्ता तय करना था। देखा यहाँ पर हमको एक केव मिली थी, तो यहाँ पर भी ना मैं ये लगा देता हूँ ओके, इसको भी मैंने बंद करवा दिया एंड लेट्स गो. ये वाला रास्ता तो बहुत ज़्यादा दूर तक जाता है।
Five minutes later.
And FINALLY जो हमारी स्टेयर्स है वो मुझे दिखाई दे रही है, तो अभी हम बस हमको यहाँ से ऊपर जाना है एंड ऊपर जाकर मैं डायमंड का आर्मर बना सकता हूँ मेरा पूरा का पूरा। एंड वैसे भी मेरे पास 44 लेवल्स है तो मैं इसको पूरी तरीके से इंचांट भी कर सकता हूँ। तो सबसे पहले डायमंड्स को यहाँ पर रखवा देते हैं। तो मेरे पास अभी टोटल 39 एंड 40, 40 डायमंड्स आ चुके हैं एंड काफ़ी सारा कोल भी है। कोल को मैं अलग से चेस्ट में रखूंगा एंड यहाँ से डायमंड की चेस्ट प्लेट भी ले लेते हैं। तो सबसे पहले मुझे डायमंड के आ, खोपड़ी बनानी है, उसका हेलमेट, ये बन गया डायमंड का helmet. Then I need leggings, ये बन गई leggings and I need some shoes. तो ये पूरा बनाने के बाद भी मेरे पास 24 डायमंड्स बचे हैं भाई साहब, 24। एंड अभी चलकर ना इसको मैं इंचांट कर लेता हूँ। भाई साहब इसमें मुझे देखते हुए क्या मिलता है, लैपिस लजुली। यहाँ पर सबसे पहले हम हेलमेट को इंचांट करेंगे, एक्वा एफिनिटी, वाओ, इसके साथ साथ प्रोटेक्शन 3, रेस्पिरेशन 3, भाई साहब परफेक्ट हेलमेट है। Then I have shoes also, इसके इसमें प्रोटेक्शन 3 मिल रहा है, प्रोटेक्शन 3 के साथ unbreaking 3 also. And now shoes, shoes में क्या मिलेगा, ब्लास्ट प्रोटेक्शन 4, ओके। एंड इसके साथ बस ब्लास्ट प्रोटेक्शन 4 ही मिला है। सो गाइस FINALLY मैंने पूरे आर्मर को एन्चांट कर लिया है एंड फिर भी मेरे पास 35 एक्सपी बची है। तो मैं काम करता हूँ, मैं ना और एक डायमंड की पिकैक्स बना लेता हूँ। लेट्स सी इसमें क्या मिलता है, इफिशियंसी 4 के साथ अनब्रेकिंग 3, यार दैट्स नॉट फेयर यार। तो आई थिंक मुझे और एक पिकैक्स बनानी चाहिए डायमंड की। एक काम करता हूँ और एक बना लेता हूँ क्योंकि मेरे पास अभी डायमंड की कमी है नहीं, तो मैं उसको अफोर्ड कर सकता हूँ। तो ये मैंने और एक पिकैक्स बना ली। भाई साहब मैं कुछ ज़्यादा ही पिकैक्सेस बना रहा हूँ। I mean यार उसको मैं ना बाद में भी यूज़ कर सकता हूँ। इफिशियंसी 4 के साथ अनब्रेकिंग 3, बकवास भाई मैंने दो पिकैक्सेस खामखा एन्चांट कर ली। Now it's time for wearing your diamond armour. तो ये नॉर्मल जो आर्मर है उसको उतार देते हैं एंड अभी डायमंड का आर्मर पहनते हैं भाई। FINALLY गाइस मैंने पूरा का पूरा diamond armor पहन लिया है and just look at me भाई, मैं कितना ज़्यादा ओपी लग रहा हूँ। सब कुछ डायमंड का हमारे पास आ चुका है, डायमंड का पूरा का पूरा आर्मर। अभी चलते हैं हमारे शाउट आउट रूम के अंदर एंड वहां पर जाकर आज के दो लकी विनर्स को शाउट आउट हम देने वाले हैं। तो ये रहे साइन बोर्ड्स। तो today's first shout out goes to, देखना पड़ेगा पहला शाउट आउट किससे जाता है। आ, ये वाली कमेंट, ये किसी कमेंट है आ, जहान गिल की, bro you can make charcoal with golden I mean wooden log and use it to the place of coal. Okay, so thank you so much, uh, Jasan Gill, sorry Jasan Gill. So today's first shout out goes to Jasan Gill. Second shout out goes to, uh, let's see, कोई भी रैंडम कमेंट, uh, ये वाली कमेंट, ये किसकी कमेंट है, uh, वेंकटेश बी की। उन्होंने बस इमोजी डाली है ये वाली। I don't know कि आप इसको देख पा रहे हो या नहीं, ये फोकस नहीं करेगा। सो गाइस FINALLY मैंने दो लोगों को शाउट आउट दे दिया है, जशन गिल एंड वेंकटेश बी को। एंड अगर आप भी चाहते हो कि आपको भी शाउट आउट मिले तो प्लीज मुझे नेक्स्ट वीडियो में क्या करना चाहिए या मैं और क्या अपग्रेड कर सकता हूँ मुझे नीचे कमेंट्स में बता दो। एंड आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आज हमने FINALLY पूरा का पूरा diamond armor बना लिया है। एंड नेक्स्ट वीडियो में मैं सोच रहा हूँ कि मुझे नेदर में जाकर ना और थोड़ी सी डिस्कवरीज करनी चाहिए क्योंकि अभी हमारे पास डायमंड का पूरा पूरा का पूरा आर्मर आ चुका है। And finally thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। Bye guys.